चलिए बात कर लेते हैं आज की सबसे बड़ी खबर की। भारतीय रिजर्व बैंक ने ब्याज दरों में आज कोई भी बदलाव नहीं किया। repo rate को 4 परसेंट पर ही बरकरार रखा गया है। साथ ही reverse repo rate में भी कोई बदलाव नहीं है। रिवर्स repo rate भी 3.35 परसेंट पर भी बरकरार है। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के सभी सदस्यों ने दरें नहीं बदलने के पक्ष में वोट डाले। ब्याज दर में बदलाव न होने का मतलब है कि repo rate से लिंक आपके लोन की ईएमआई में कोई भी बदलाव नहीं होगा। आरबीआई ने इकोनॉमी में रिकवरी को रिकवरी को लेकर संकेत दिए हैं। RBI governor शक्तिकांता दास ने कहा कि बेहतर मानसून से एग्री सेक्टर की ग्रोथ सुधरी है। RBI governor ने एमएसएमई के लोन की रीस्ट्रक्चरिंग की मोहलत बढ़ाकर 3 मार्च 2021 करने का ऐलान किया। उन्होंने कहा कि 1 मार्च तक स्टैंडर्ड एसेट वाले लोन को रीस्ट्रक्चरिंग का फायदा मिल पाएगा।
The MPC voted unanimously to leave the policy repo rate unchanged at 4% and continue with the accommodative stance of monetary policy as long as necessary to revive growth, mitigate the impact of COVID-19 while ensuring that inflation remains within the target going forward. A restructuring framework of, for MSMEs that were in default but standard as on January 1st, 2020 is already in place. The scheme has provided relief to large number of MSMEs. With COVID-19 continuing to disrupt normal functioning and cash flows, the stress in the MSME sector has got accentuated, warranting further support. Accordingly, it has been decided that stressed MSME borrowers will be made eligible for restructuring their debt under the existing uh, framework, provided their accounts with the concerned lender were classified as standard as on March 1st, 2020. This restructuring will have to be implemented by 31st March 2021.
साथ ही गोल्ड लोन लेने वालों के लिए एक बेहद ही इंटरेस्टिंग खबर है। आरबीआई ने गोल्ड लोन को और आकर्षक बना दिया है। अब गोल्ड की वैल्यू का 90 परसेंट तक लोन मिल सकता है। पुराने नियमों के मुताबिक गोल्ड की वैल्यू का सिर्फ 75 फीसदी ही लोन मिल पाता था। अब लिमिट बढ़ने से गोल्ड लोन लेने के लिए रुझान और बढ़ने की उम्मीद है, क्योंकि कोरोना संकट की वजह से काफी लोग गोल्ड लोन को ज्यादा तरजीह दे रहे हैं। गोल्ड लोन में गोल्ड ज्वेलरी गिरवी रखकर लोन लिया जाता है। गोल्ड लोन पर ब्याज दर पर्सनल लोन के मुकाबले काफी कम है और अब लिमिट बढ़ने के साथ आगे गोल्ड लोन की मांग में और बढ़ोतरी की संभावना है।
As per extant guidelines, loans sanctioned by banks against pledge of gold ornaments and jewelry for non-agricultural purposes should not exceed 75% of the value of gold ornaments and jewelry. With a view to mitigating the impact of COVID-19 on households, it has been decided to increase the permissible loan to value, what they call LTV ratio, for such loans to 90%. This relaxation shall be available till 31st March 2021.
और इसी खबर पर बात करने के लिए हमारे साथ आईबीजे के सेक्रेटरी सुरेंद्र मेहता जी हैं। मेहता जी, आपका स्वागत है Zee Business पर। सबसे पहले आपसे ये जानना चाहेंगे, जो आरबीआई ने आज लिमिट बढ़ा दी है 75 परसेंट से बढ़ाकर गोल्ड लोन की वैल्यू का 90 परसेंट तक अब लोन मिल सकेगा, इससे कितना फायदा होगा और क्या उम्मीद अब करनी चाहिए कि गोल्ड लोन की मांग अब बढ़ेगी आगे?
जी बिल्कुल, बहुत ही बेहतरीन कदम उठाया है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने और इस तरह के कदम जो फिलहाल जो कोविड की स्थिति है उसमें ये बहुत ही महत्वपूर्ण कदम है, क्योंकि हमने ये देखा है कि पिछले तीन चार महीने से कई लोग अपनी ज्वेलरी को गिरवी रख के उसके ऊपर लोन ले रहे हैं और कई जो नेशनलाइज्ड बैंक है उन्होंने साढ़े सात से आठ परसेंट के ऊपर इस पे लोन देना तय किया है। तो ये बहुत ही अच्छा स्टेप है और इससे जो नॉर्मल जो छोटे लोग हैं उन जो अपनी ज्वेलरी को गिरवी रख के लोन ले रहे हैं और अपनी जीविका इस खराब परिस्थिति में चला रहे हैं, उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण कदम है।
और साथ ही सर, कितना फायदा होगा, क्योंकि गोल्ड ज्वेलरी के दाम तो उनके बढ़ चुके हैं जिनके पास पहले से ही पड़े हुए हैं गोल्ड, क्योंकि गोल्ड में जिस तरह की तेजी आई है तो क्या लग रहा है इसका भी लोग फायदा उठाएंगे? उन्हें लगेगा कि अब इसको मोनेटाइज करने का एक अच्छा वक्त है और उसी बहाने पैसे भी आ जाएंगे लोन के जरिए, और साथ ही जो गोल्ड का जो ज्वेलरी का जो एप्रिसिएटिव वैल्यू है वो भी मिलेगा। क्या लग रहा है इससे?
जी बिल्कुल, आपकी बात बिल्कुल सही है। जो यदि पिछले तीन चार महीने से देखें तो गोल्ड की वैल्यू में लगभग 40 परसेंट की बढ़ोतरी हो गई है। तो इस प्रकार के कदम बहुत ही फायदेमंद हैं। लेकिन मैं इसमें एक बात और जोड़ना चाहता हूं, हालांकि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने बहुत ही बढ़िया कदम उठाया है, लेकिन आज भी हमने देखा है कि कई बैंकें, यदि आप उनकी वेबसाइट पर भी जाएं, इंक्लूडिंग नेशनलाइज्ड बैंकें, तो आप ये पाएंगे कि वो गोल्ड की वैल्यू आज मार्केट वैल्यू पचपन हजार रुपया है, तो वो मार्केट वैल्यू पचपन हजार गिनते ही नहीं है, वो उसकी वैल्यू आज भी तीस हजार पैंतीस हजार रुपए गिन रहे हैं और तीस पैंतीस हजार रुपए के ऊपर नब्बे परसेंट दे रहे हैं। तो ये थोड़ा सा इसके अंदर एक, एक लूप होल है जिसको कि प्लग करना चाहिए। हालांकि रिजर्व बैंक के साफ साफ सर्कुलर हैं कि जो आप गोल्ड लोन की जो वैल्यू है उसको इंडिया बुलियन ज्वेलर्स एसोसिएशन के प्राइस के मुताबिक आपको लेना चाहिए, लेकिन कई बैंकें आज भी इस प्रकार के वो अपने खुद के कंजर्वेटिव डिसीजन ले रही है, रिस्क पॉलिसी डिसीजन लेके गोल्ड की वैल्यू को कम रख रही है, तो इसके बारे में भी आरबीआई को स्पष्टता जाहिर करनी चाहिए।
सर, एक और आम लोगों के मन में ये हमेशा ये सवाल रहता है कि अगर वो गोल्ड लोन लेने जा रहे हैं तो अगर ज्वेलरी की गुणवत्ता की किस तरह से मापते हैं, क्या सिर्फ हॉलमार्क का सर्टिफिकेट दे देने से हो जाता है या कुछ और भी देना पड़ता है?
नहीं, हॉलमार्क का सर्टिफिकेट देने से नहीं होता है। हॉलमार्क का निशान तो उस ज्वेलरी के ऊपर लगा ही होता है। हर बैंक अपने गोल्ड अप्रेजर से उसकी वैल्यूएशन कराती है, जिसका कि चार्ज कस्टमर को देना पड़ता है और साथ में एक प्रोसेसिंग फीस भी होती है, जो प्रोसेसिंग फीस कोई बैंक के पॉइंट फाइव परसेंट से point point two five percent से पॉइंट फाइव परसेंट तक लेती है। तो ये कोई विशेष चार्ज नहीं है। जो इसमें सबसे बड़ा, जैसे मैंने आपको पहले बताया, इसमें सबसे बड़ा पॉइंट है वैल्यूएशन का। क्या 90 परसेंट आज पचपन हजार रुपए की, अगर 22 कैरेट की वैल्यू आज पचास हजार रुपए है तो क्या पैंतालीस हजार रुपए कोई भी बैंक लोन देगी, या वो वैल्यूएशन पचास हजार पचास हजार की जगह पे उसको तीस हजार या पैंतीस हजार ही गिनती है? इसके ऊपर स्पष्टता आना बहुत ही आवश्यक है।
ओके, यानी ये इस पर सफाई आना बहुत जरूरी है। बेहद ही इंटरेस्टिंग बात मेहता जी ने कही है सर। लेकिन आज गोल्ड और सिल्वर में ऐतिहासिक ऐतिहासिक तेजी का दौर चल रहा है और चांदी पहली बार 2011 के बाद आज रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुंच गई है और चांदी तो पचहत्तर हजार के बेहद करीब पहुंच गई। क्या लग रहा है कि इस तेजी को आप कहां देख रहे हैं? आपके जो टारगेट है वो हफ्ते भर में ही आज आ रहा है। आपने पचपन हजार का टारगेट दिया था अगस्त के लिए, अब इसी हफ्ते में आ गया। अब आगे क्या टारगेट दे, दे रहे हैं गोल्ड के लिए और सिल्वर के लिए, दोनों के लिए?
<laughs> जी बिल्कुल, मैंने गोल्ड के लिए पचपन हजार का टारगेट दिया था और शायद दो दिन पहले ही मैंने सिल्वर के लिए अगस्त महीने का सेवेंटी थाउजेंड का टारगेट दिया था, वो तो उसी दिन सत्तर हजार हो गया था। आ, मेरा मानना ऐसा है कि ये तेजी बरकरार रहने वाली है जब तक यूएस में और दूसरे देशों में बॉन्ड के यील्ड में बढ़ोतरी नहीं होती है, तब तक सोने और चांदी में तेजी का रुख जारी रहेगा। टेम्पररी जरूर एक करेक्शन आ सकता है, गोल्ड में भी बीस डॉलर करेक्शन आ सकता है टेम्पररी, सिल्वर में भी यहाँ से दो डॉलर का करेक्शन आ सकता है। आ, मतलब है कि गोल्ड के अंदर लगभग सात सौ रुपए का करेक्शन आ सकता है और सिल्वर में लगभग छह हजार रुपए का करेक्शन आ सकता है। लेकिन ओवरऑल दोनों में बुलिश ट्रेंड कायम ही रहेगा और ये दोनों कमोडिटी ऐसी है, जब ये तेजी की चाल चलती है तो इसको शॉर्ट करके चलना बेहद ही खतरनाक हो सकता है।
यानी इस तेजी में शॉर्ट करके नहीं चले, ऊपर का ही टारगेट करके चले। अगर आप मुनाफे में हैं और ट्रेडर हैं तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के जरिए आप इसे बढ़ाते चले ताकि आपके हाथ में आए मुनाफे नहीं जाए। शुक्रिया मेहता जी इन तमाम सवालों के जवाब देने के लिए और दर्शकों को सारी जानकारी देने के लिए। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बता देते हैं कि आज लोगों ने आरबीआई से काफी उम्मीदें लगा रखी थी। गवर्नर से उन्हें उम्मीद थी कि loan Moratorium को लेकर कोई बड़े ऐलान करेंगे, लेकिन RBI governor ने loan Moratorium को लेकर कोई बात नहीं की। आपको बता दें कि 31 अगस्त को लोन Moratorium की अवधि खत्म हो रही है। संभावना जताई जा रही है कि इस बारे में RBI governor बाद में कोई बड़ा ऐलान कर सकते हैं। और इस खबर पर और भी ज्यादा जानकारी के लिए एसबीआई के पूर्व चेयरमैन प्रतीप चौधरी जी हमारे साथ हैं। सर, स्वागत है आपका Zee Business पर। सबसे पहले लोन Moratorium के बारे में सर क्या क्या उम्मीद है? क्या 31 अगस्त तक की जो टाइमलाइन है क्या इसे आगे बढ़ाया जा सकता है? क्या छह महीने और जरूरत नहीं है, या इस साल के अंत तक तो कम से कम किया ही जाना चाहिए? क्योंकि जिस तरह से रिकवरी की उम्मीद इकोनॉमी में की जा रही थी उस तरह की रिकवरी अभी नहीं आ रही है। तो क्या लग रहा है लोन Moratorium की अवधि कब तक, कहां तक बढ़ सकती है? सर आपको आवाज आ रही है प्रतीप चौधरी जी? तो आज लोगों को RBI governor से काफी उम्मीदें थी, उन्हें लग रहा था कि loan Moratorium को लेकर कुछ ऐलान हो सकते हैं। बैंकिंग सेक्टर को पूरे थी और साथ ही कंज्यूमर को भी था, क्योंकि कंज्यूमर को लग रहा था कि 31 अगस्त के बाद अब इसकी सीमा बढ़ाकर साल के अंत तक 31 दिसंबर तक किया जा सकता है। और क्योंकि कई लोगों के काम धाम नहीं चल रहे, खास करके ऑटो लोन से रिलेटेड जो भी पैसेंजर व्हीकल से रिलेटेड लोन्स हैं या हाउसिंग लोन से रिलेटेड लोन है या और भी कई कंज्यूमर लोन्स हैं, वो जिन लोगों की नौकरी चली गई है या जिनके सैलरी कट हो गए हैं, उन्हें लग रहा है कि जब तक चीज़ें ठीक नहीं हो जाए, रिकवरी वापस से ना आ जाए, नॉर्मल चीज़ें ना हो जाए, तब तक उन्हें Moratorium का फ़ायदा मिले और उस पर कुछ क्लैरिटी आनी चाहिए थी। लेकिन RBI governor ने आज इस पर कुछ भी बात नहीं की। लेकिन ऐसी उम्मीदें लगाई जा रही है कि आने वाले समय में आने वाले समय में इसको लेकर कुछ ऐलान किए जा सकते हैं। और इस मुद्दे पर हमने आज बात भी की तो कई लोगों का कहना था कि इस Moratorium की अवधि को बढ़ाकर 31 दिसंबर तक कर देना चाहिए, क्योंकि ये अभी समय की ज़रूरत है। और ऐसा सिर्फ इंडियन इकोनॉमी में नहीं हो रहा है, दुनिया के कई देशों में ऐसा हो रहा है जहां भी कोरोना संकट हावी हुआ है और वहां की इकोनॉमी पर असर ज़्यादा पड़ा है। इस खबर पर और भी ज्यादा जानकारी के साथ एसबीआई के पूर्व चेयरमैन प्रतीप चौधरी साहब हमारे साथ हैं। सर, स्वागत है आपका Zee Business पर। क्या लग रहा है, क्या loan Moratorium की अवधि को बढ़ाया जाना बेहद जरूरी है, 31 दिसंबर तक नहीं किया जाना चाहिए?
आ, निश्चित रूप से किया जाना चाहिए, क्योंकि सारे बिजनेसेस का जो है कैश फ्लो चौपट हो गया है, उनकी सारी प्लानिंग गड़बड़ा गई है।
जी। तो
तो इस टाइम पे Moratorium जो है वो तो मतलब थोड़े पीरियड के लिए इंस्टॉलमेंट और इंटरेस्ट है, तो उसको तो कर देना चाहिए।
लेकिन सर, ये बैंकिंग सेक्टर पर पूरे अगर ओवरऑल इंपैक्ट की बात करें, आप एक बैंकर रहे हैं और देश के सबसे बड़े बैंक को लीड किया है आपने काफी समय तक, तो क्या बैंकिंग सेक्टर को इसका कितना बड़ा सेटबैक होगा, कितना हिट होगा बैंकिंग सेक्टर पर?
अरे हाँ, अरे भाई बैंकिंग सेक्टर कोई अलग सेक्टर नहीं है। बैंकिंग सेक्टर की फॉर्चून्स जो हैं वो उनके कस्टमर के फॉर्चून्स पर हैं। तो अगर कस्टमर ही नहीं रहेंगे, उनका ही काम नहीं चलेगा, तो बैंक का काम कैसे चलेगा?
जी।
तो कब अगर होटल बिजनेस, ये दूसरे तमाम बिजनेस जो है दिक्कत में आ रहे हैं, बैंक अपना जबरदस्ती पैसा वसूल करता रहे तो उनकी और लिक्विडिटी कम हो जाएगी। जो चल रही हैं यूनिटें थोड़ी सी लड़खड़ा कर वो भी बैठ जाएंगी।
और सर इंटरेस्ट वेवर को लेकर क्या आपका टेक है? क्या
नहीं, इंटरेस्ट वेवर नहीं हो सकता। देखिए, क्योंकि बैंक जो है ना डिपॉजिटर को सूद देता है और वो कंपाउंडिंग पे देता है।
जी जी
तो अगर बैंक आगे रियलाइज ना करें सूद तो डिपॉजिटर को कहाँ से पे करेगा? इवन जैसे ये सुप्रीम कोर्ट में केस गया है, सुप्रीम कोर्ट भी जब बैंकों के अंदर डिपॉजिट रखती है तो उसमें कंपाउंड इंटरेस्ट मिलता है उनको।
जी जी। और सर अगर इंटरेस्ट पे अगर इंटरेस्ट अगर बैंक लगाती हैं, क्योंकि लंबी अवधि तक अगर Moratorium रहता है तो बैंक चाहेंगे कि जो इस पीरियड का जो इंटरेस्ट ये लोग नहीं भर रहे हैं उस इंटरेस्ट पर भी इंटरेस्ट लगाए, तो ये कितना जायज होगा?
वो तो है ही, वो तो बढ़ना ही पड़ेगा। भाई उसमें कैश की छूट मिल गई कि आप अभी नहीं बाद में भरिए, तो इस दौरान वो अपने कामकाज को संभाले और फिर भरे, बट वो वेवर नहीं हो सकता, क्योंकि वेवर हुआ तो डिपॉजिटर को भी <laughs> कहना पड़ेगा भाई हम आपको पैसा नहीं देंगे क्योंकि लोन जिन्होंने लिया है वो हमें लौटा नहीं रहे।
तो एक तो बोझ अगर जी, यानी आपकी बात बिल्कुल सही है। और साथ ही कई नए ग्राहक भी चाहेंगे जो अब तक Moratorium का फायदा नहीं ले रहे थे, वो भी चाहेंगे कि अगर ब्याज माफी हो रही तो क्यों नहीं हम भी इस Moratorium का हिस्सा बने, तो एक सिस्टम डिसरप्शन की बात हो जाएगी। शुक्रिया प्रतीप चौधरी जी इन तमाम सवालों के जवाब देने के लिए और दर्शकों को आगे क्या कुछ हो सकता है इसका अनुमान बताने के लिए। शुक्रिया सर। चलिए अब आपको बता दें कि ईएमआई सस्ती होने की उम्मीदों को दरकिनार करते हुए आज RBI governor ने ब्याज दरों में बदलाव न करने का ऐलान कर दिया। गवर्नर शक्तिकांत दास ने loan Moratorium बढ़ाने पर तो कोई बात नहीं की, भले ही आज RBI governor लोगों को सस्ते लोन का तोहफा नहीं दिया, लेकिन अभी भी ब्याज दरें 10 साल के सबसे निचले स्तर पर है। तो क्या इसे सस्ता घर और कार लेने का सबसे मुफीद वक्त माना जाए? वहीं मौजूदा दौर को देखते हुए पर्सनल फाइनेंस के मोर्चे पर कैसे करें तैयारी, साथ ही हमारे पास और कौन-कौन से इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस बचते हैं, और ऐसे कई सवाल हैं जिनके जवाब देने के लिए आज आज हमारे साथ तीन खास मेहमान होंगे। हमारे साथ होंगे अजय बग्गा मार्केट एक्सपर्ट, फिरोज अजीज होंगे डिप्टी सीईओ हैं आनंद राठी वेल्थ मैनेजमेंट के, साथ ही डॉक्टर निरंजन हीरानंदानी प्रेसिडेंट है एनएआरईडीसीओ के, जो पूरे विषय को बहुत ही आसान भाषा में समझाएंगे। तो आज शाम छह बजे जरूर देखिएगा पॉलिसी का ऐलान, आगे क्या है प्लान। अगर आपके मन में कोई भी सवाल है या आप अपनी राय देना चाहते हैं तो हमें आपकी खबर आपका फायदा पर जरूर भेजिए। हम आपके भी सवालों को आज शाम छह बजे शामिल करेंगे।
आज दिन भर बाजार में काफी उतार चढ़ाव रहा, लेकिन बायस जो था वो तेजी की तरफ ही था। हम ज्यादातर हमने देखा कि निफ्टी 11,200 का जो अहम लेवल था उसको होल्ड करते हुए देखा। हालांकि कई बार ब्रीच किया, शुरुआती कारोबार एकदम सुस्ती के साथ हुई, तेजी बढ़ती गई। RBI Policy के बाद लोगों को लगा कि चीजें पॉजिटिव हो रही हैं, 11,200 के काफी ऊपर गया, 250 के ऊपर भी इंट्राडे में भी गया, लेकिन वापस से 11,150 के नीचे भी आया, लेकिन वापस से आखिरी घंटे में रिकवरी अच्छी दिखी। लेकिन और क्या कुछ फैक्टर्स थे जो बाजार को इस तरह से लीड कर रहे थे, ये बताने के लिए हमारे साथ हमारी सहयोगी देवांशी अशर है। देवांशी, बताइए क्या कुछ हुआ दिन भर पूरे बाजार में?
बाजार में आज दो इंपॉर्टेंट इवेंट्स बनते हुए दिखे थे। सबसे पहले तो आरबीआई की पॉलिसी और साथ ही आज एक्सपायरी का दिन था और इसी के चलते हमने देखा बाजार में काफी उतार चढ़ाव के साथ ट्रेड होता हुआ दिखा। लेकिन इसके बावजूद हमने देखा कि निफ्टी, निफ्टी बैंक दोनों ही हरे निशान में कारोबार करते हुए दिखे। निफ्टी अगर गेनर्स की बात करें तो आज इन्फोसिस, गेल, यूपीएल, जी एंटरटेनमेंट ये कुछ स्टॉक्स थे जहां पे आज अच्छी खरीदारी आती हुई दिखी। और वहीं अगर निफ्टी पर आप नजर कीजिए, लूजर्स की सूची में Eicher Motors, Shree cement, Adani port और भारती एयरटेल शामिल होते हुए दिखे। वायदा बाजार में आज काफी स्टॉक्स थे जहां पे अच्छी खरीदारी आती हुई दिखी। फ्रेश लॉन्ग्स बने हैं आरईसी पर, टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स 8% तक की तेजी, साथ ही टोरेंट फार्मा, टाटा स्टील में अच्छे लॉन्ग्स बनते हुए दिखे हैं। वहीं आप देखिए बाटा इंडिया नतीजों से पहले यहाँ पे शॉर्ट्स बने हैं, साथ ही केनरा बैंक और बंधन बैंक में भी आज बिकवाली हावी होती हुई दिखी है, फ्रेश शॉर्ट्स बनते हुए दिखे। RBI Policy का इम्पैक्ट कई एनबीएफसी स्टॉक्स पर आता हुआ दिखा और स्पेशली गोल्ड फाइनेंसिंग स्टॉक्स में आज उतार चढ़ाव देखने मिला। और आप देखिए मुथूट फाइनेंस, मणप्पुरम फाइनेंस ये दोनों स्टॉक्स में भारी उतार चढ़ाव आता हुआ दिखा। साथ ही फेडरल बैंक में भी आज मूवमेंट आती हुई दिखी। सिलेक्टिव एनबीएफसीज के अलावा भी आज यहाँ पे खरीदारी आती हुई दिख रही है आखिरी एक घंटे में। जैसे कि आप देखिए M N M finance, Equitas holding, Bajaj finance, ये कुछ स्टॉक्स थे जहाँ पे RBI Policy के चलते एक अच्छा एक्शन बनता हुआ दिखा। मिड कैप फार्मा स्टॉक्स में गेन्स एक्सटेंड होते हुए दिखे। पूरी हफ्ते हमने अच्छी खरीदारी देखी है इस सेक्टर में। और आप देखिए Aarti drug, Sequent scientific, Alembic pharma, Suven life जैसे स्टॉक्स थे जहां पे अच्छे गेन्स आते हुए दिखे। और इस बीच Zee Business पर आपको जो हिट कॉल्स मिलते हुए दिखे सारे गेस्ट की तरफ से, उसमें आप नजर कीजिए औरबिंदो फार्मा आज सारी गेस्ट की रिकमेंडेशन थी सुबह से और चार्ट कॉर्नर में आपको सुबह रिकमेंड किया गया था। अच्छी खरीदारी कोफोर्ज या एनआईटी टेक वागले साहब ने आपको रिकमेंड किया था। क्यूमेंस इंडिया में रिकमेंडेशन मिली थी, ओबेरॉय रियल्टी, मुथूट फाइनेंस में आपको बिकवाली की राय सुमित जी ने आपको दी थी। तो ये कुछ स्टॉक्स थे जहां पे आज भारी भरकम एक्शन जरूर देखने मिला, लेकिन बाजार आज हरे निशान में एक्सपायरी के दिन क्लोज होता हुआ दिखा है।
यानी एक्सपायरी के दिन बाजार में एक शानदार तेजी दिखी। पूरे दिन निफ्टी हरे निशान में था, हालांकि उतार चढ़ाव था, लेकिन ग्रीन जोन में ही पूरे दिन कारोबार किया। चलिए, तो बात हुई बाजार की। शुक्रिया देवांशी इन तमाम अपडेट के लिए बाजार पर। लेकिन अब बात कर लेते हैं कोरोना की, और देश में कोरोना मरीजों की संख्या अब बढ़कर 20 लाख के करीब हो चुकी है। बीते 24 घंटे में छप्पन हजार दो सौ बयासी नए केस दर्ज किए गए हैं और 904 लोगों की मौत भी हुई है। कोरोना वायरस से अब तक देश में चालीस हजार से ज्यादा लोगों की चालीस हजार से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है और फिलहाल एक्टिव केसों की संख्या पांच लाख पंचानवे हजार से ज्यादा है। राहत की बात है कि कोरोना से अब तक तेरह लाख अट्ठाईस हजार से ज्यादा लोग ठीक भी हो चुके हैं। और सबसे राहत की बात है कि भारत में अब रिकवरी रेट करीब करीब सत्तर परसेंट के करीब पहुंचता हुआ दिख रहा है, जबकि मौतों का आंकड़ा सिर्फ दो परसेंट के आसपास ही है। और ये अच्छी बात है कि यानी रिकवरी अच्छी है और मौत का आंकड़ा बाकी देशों के मुकाबले भारत में कम है। चलिए अब बात कर लेते हैं कुछ सॉफ्ट स्टोरीज की। आने वाले दिनों में भारतीय रेल आपको दिल्ली से मुंबई महज बारह घंटों में पहुंचा देगी। दिल्ली मुंबई के अलावा दिल्ली कोलकाता के बीच का सफर भी सिर्फ तेरह से चौदह, चौदह घंटे में पूरा करना संभव हो पाएगा। भारतीय रेलवे ने इसके लिए मिशन एक सौ साठ शुरू किया है। रेलवे ने दो हज़ार बाईस तक इस मिशन को पूरा करने का लक्ष्य रखा है। मिशन के तहत मार्च दो हज़ार बाईस तक दिल्ली मुंबई और दिल्ली हावड़ा रूट को एक सौ साठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार के लिए तैयार किया जाएगा। मिशन रेलवे ने रोड मैप तैयार कर लिया है। रेल मंत्री पीयूष गोयल ने आदेश दिया है कि हर हफ्ते रेलवे बोर्ड इस मिशन की प्रोग्रेस को लेकर बैठक करे। अगर आप मोबाइल फोन, कोई इलेक्ट्रॉनिक सामान या कोई घरेलू सामान खरीदना चाहते हैं, चाहते हैं तो आपके लिए अच्छी खबर है और ये आपके लिए अच्छा मौका भी है, क्योंकि देश की दो दिग्गज ऑनलाइन कंपनियां अमेजॉन और फ्लिपकार्ट बड़े लेवल पर एक सेल लेकर आई है। अमेजॉन और फ्लिपकार्ट दोनों की सेल्स में mobile phone, laptop, TV, fashion और दूसरी इलेक्ट्रॉनिक्स के सामान पर बड़ी शानदार डील मिल रही है। अमेजॉन की प्राइम डे सेल कल तक यानी सात अगस्त तक है, जबकि फ्लिपकार्ट की दस अगस्त तक है। फ्लिपकार्ट के लिए बिग सेविंग डे सेल में स्मार्टफोन्स, टैबलेट्स, लैपटॉप्स और दूसरी कैटेगरी के प्रोडक्ट्स भी शामिल है, जहां पर बम्पर छूट मिल रही है। अमेजॉन पर आईफोन, टीवी, होम अप्लायंसेस पर भारी छूट देखने को मिल रही है। चलिए न्यूज लाइव को यहीं समेटते हैं, लेकिन आप कहीं मत जाइए। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिए Zee Business के साथ। तमाम अपडेट आपके पास लगातार आते रहेंगे।